क्या दिखाना है मुझे क्या होता है एक्चुली रूट जहां पर फंक्चनल वैलू क्या देता है जिरो हो जाता है अगर एक्च की कोई वैलू में एक फंक्चन जिरो हो रहा है तो उस पॉइंट को हम जिरो कहेंगे चलो स्टार्ट करते हैं तो हम पहले देख लेंगे क्रिटिकल पॉइंट क्या है लोकल मिनिमाम एन लोकल मैक्सिमम भैलू क्या है ठीक है और क्रिटिकल पॉइंट कैसे निकालते हैं तो पहले क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए हमें एक डैस एकस की जूरोर्ट है ठीक है आप यहाँ पर देखो एक इंट्रीगेशन शाइन है तो इसको हम इन्टिक्रेट करेंगे उसके बाद हम फिर डिफरन्टिट करेंगे एक तरीका हो सकता है और सेकेंड तरीका हो सकता है हम इसको direct differentiate करें इस integration को उसे क्या कहेंगे differentiation under integration आपको एक value fx function दिया हुआ है कैसा integrate f1x to f2x एक limit है ठीक है तो f1x का value यहाँ पर क्या है 0 है f2x का value यहाँ पर x है ठीक है इन जेनरेल fx अगर ऐसा दिया हुआ है fx equals to integration f1x to f2x gt dt वाट is gt this is function of t तो हम क्या करेंगे तो हमें क्या निकलना है f-x ठीक है so f-x equals to अगर इसको हम differentiate करेंगे तो क्या होगा ddx of integration f1x to f2x gt dt इसका value this equals to first जो अपर लिमिट है f2-x into g of t के जगा में f2x हो जाएगा minus lower limit का differentiation f1-x into g of f1-x यह हम directly f-x का value निकाल सकते हैं जो given function है अगर मैं given function की बात करूँ तो f-x क्या होगा देखो क्या होगा यह हमारा gt है ठीक है यह हमारा upper limit है यह हमारा lower limit है तो f2-x होगा f2-x क्या होगा 1 हो जाएगा 1 into g of t के जगा में क्या मिल जाएगा क्या रखेंगा हम x रख देंगे यहाँ पर क्या रखा था f2-x तो क्या रख देंगे g of x minus 0 0 की derivative क्या होगा 0 ही होगा 0 into g t के जगा में 0 रख देंगे यह value 0 हो गया तो f-x क्या मिल गया मुझे gx gx equals to क्या हो जाएगा यह gt था तो gx क्या हो जाएगा just t replace by x x square minus 5x plus 4 into x square minus 5x plus 6 ठीक है ना ओके अब देखो so critical point क्या है तो हमें अगर f-x निकलना है तो मैं यही rule अपना होगा ठीक है अब देखो critical point क्या होता है अब देखो critical point koss suffम देखो koss 지 six ks k in in the domain of the function domain of function मतलब अगर function है तो function define होगा ना कहा से कहा साथ इस interval से r पर है function 0 to 1 इसे कहते है domain a domain है a co-domain है let c be a point in the domain of the function then point c is called a critical point critical point if if it satisfies satisfies either of the following condition one अगर f dash c 0 हो जाएगा तो हम कहा कहा है c is a critical point of the function और second क्या हो सकता है f dash c is which undefined ठीक है तो आइदर f dash c equals to 0 होगा otherwise f dash c does not exist ठीक है इन दोनों case में c क्या हो जाएगा हमारा critical point ठीक है तो हमें अगर critical point निकालना है तो हमें पहले f dash x क्या आ रहा है ओ देखना होगा ठीक है उसको अगर 0 करके हम x का value निकाल लेंगे तो ओ क्या हो जाएगा critical point ठीक है next आते है what is local minimum and local maximum local local maximum and local minimum local maximum and local minimum क्या होता है और हम कैसे निकालेंगे ठीक है एक critical point एक critical point अरीक होता है यूचकी होच अरीक और सिक्ष कीणे wirklich तक क्यारींगे तक्या। करैफ और खह रहा है क्यारे ओक्याना है ट्चीण और स्चीण is a local maximum ößтом अоловुकर तो पल्खेज़ pa असके सक अंग c सबस्केसित कर अंग बखन कि सक अपिन सक अंग कि progress is the magical point that if the function should change, increasing to decreasing at that point मतलब अगर f double dash x अगर हमें less than 0 मिल गया तो हम कहें देगे कre फंक्चन क्या होगा local maximum अगर इन ग्राफ हम देखे तो अगर यह function है ठीक है ? देखो function increasing होते होते decrease कर रहा है यह जो point मिल रहा है इस point को हम cap करेंगे यह जो point यह जो point मिल रहा है हमें इस point को हम कहें देंगे local maximum ठीक है local maximum दिखाने के लिए हम just f double dash x को less than 0 दिखाएगा ठीक है और local minimum इसका ठीक उल्टा हो जाएगा and local minimum if the point if the function if the function changes decreasing decreasing to increasing at that point अगर हम f double dash x को गेटर दिखा दे एक्स क्रिटिकल पॉइंट है तो हम कह देंगे function इस पॉइंट में क्या होगा लोकल मिनिमाम मिलेगा तो लोकल मिनिमाम क्या हो रहा है यह function decreasing to increasing यह को function decreasing to increasing जा रहा है तो यह जो पॉइंट है यह जो पॉइंट है इस पॉइंट में function क्या हो रहा है decrease होते होते फिर increase हो रहा है तो इस पॉइंट को हम कहेंगे लोकल मिनिमाम ठीक है तो चलो अब हम एक problem को solve करते हैं हमें क्या मिल गया हमें function को critical point निकालने के लिए f dash x 0 करके x का value निकालना है क्या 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 value कौन कौन सी value में x f dash x 0 आ रहा है और अगर f double dash x less than 0 हो गया तो maximum point of maximum मिल रहा है मुझे maximum point और f double dash x greater than 0 हो रहा है तो उस point में minimum value हो रहा है ठीक है तो हमें पहले क्या निकालना है f dash x okay so first के लिए f x equals to मुझे critical point निकालना है function जो दिया हुआ है 0 to x x square minus 5t plus 4 into sorry a t square होगा ना t square minus 5t plus 4 into t square minus 5t plus 6 into dt so f dash x क्या मिलेगा मुझे f dash x equals to इसका derivative क्या होगा 1 into ये क्या है ये gt है ठीक है ना तो g into t के जगा में क्या मिल जगा मुझे x minus 0 का derivative 0 ही होगा into g of lower limit ठीक है तो मुझे क्या मिलेगा g x ठीक है अगर ये gt है तो मुझे क्या मिलेगा this equals to x square minus 5x plus 4 into x square minus 5x plus 6 तो इसको हम थोड़ा सा अगर factor कर देंगे तो क्या मिलेगा मुझे x minus 1 into x minus 4 और यहां से मिलेगा मुझे x minus 2 into x minus 3 ठीक है तो critical point में निकलने के क्या to find critical point so this equals to critical point क्या देंगे critical point क्या तो आगए x equals to 0 imply that ठीक है, x-1 into x-2 into x-3 into x-4 this equals to kya होला, 0 हो रहा है तो अगर f-x, x के जगागर 1 put कर दो, तो ये value 0 हो जाएगा 2 put कर दो तो value 0 हो जाएगा तो x equals to 1, 2, 3, 4 are critical points of the given function of the given function next time I can निकालना है point of local maximum and local minimum ठीक है? next page लेख so, मुझे क्या निकालना है तो f-x जो है क्या है? f-x kya था? x-1 into x-2 into x-3 into x-4 प्लास एक तीन को छोड़के एक को derivative कर रहा है अगर इसको derivative कर रहा है तो जीकिया हमें x-4 इससे derivative कर रहा हूँ third में इससे derivative कर रहा हूँ और fourth में first को derivative कर रहा हूँ तो क्या मिल रहा हूँ x-2 into x-3 into x-4 यह मुझे क्या मिल गया? f-x अब जो critical point मिला है मुझे वो क्या है था? x equals to 1, 2, 3 and 4 तो हमें चेक करना है f-1 में value greater than 0 हो रहा है या less than 0 हो रहा है तो f-1 क्या हो रहा है? अगर यहाँ पर 1 put कर देंगे तो क्या हो जाएगा? यह 0 हो जाएगा total यहाँ पर 1 put कर देंगे यह भी 0 हो जाएगा यहाँ पर भी यह value 0 हो जाएगा यहाँ पर अगर 1 put करेंगे तो क्या मिलेगा 1 minus 2 so minus 1 into 1 minus 3 minus 2 into 1 minus 4 minus 3 so this equals to minus 6 क्या मिल रहा है less than 0 अगर f bubble dash at this point 1 मुझे less than 0 मिल रहा है तो 1 क्या होगा local maximum अगर यहाँ पर 2 put कर देंगे तो यह 0 हो जाएगा यहाँ पर भी 0 हो जाएगा last में भी 0 आ जाएगा ठीक है तो third term से 2 minus 1 1 into 2 minus 3 minus 1 and 2 minus 4 क्या मिल लेगा मुझे माइनस 2 तो 2 मिल जाएगा यह क्या होगा गटत दिन 0 तो 2 में हमारा local minimum है अगर त्री पर देखे F double dash 3 देखो first term से 0 यहाँ पर अगर 3 put कर देंगे second term मिलेगा यहाँ से भैलू third term के लिए 0 fourth term के लिए 0 तो मुझे क्या मिल रहा है 3 minus 1 यहाँ से 2 into 3 minus 2 1 into 3 minus 4 minus 1 so मुझे क्या मिल गया minus 2 less than 0 and F double dash 4 क्या मिलेगा value put कर दो कहाँ पर put होगा 4 है यहाँ पर 4 है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ तो इससे मिल जाएगा 4 minus 1 3 4 minus 2 4 minus 3 1 यह 6 है यह गर तिम 0 तो हमें local minimum so function as local minimum at x equals to कहाँ कहाँ less than 0 यहाँ पर है और यहाँ पर जहाँ पर less than 0 है वहाँ पर local minimum है x equals to 1 and 3 and function h local maximum at x equals to 2 and 4 ठीक है यहाँ पर गट दें जीरो है ठीक है तो हमेरा थार second and third जो है वो में यह गया third question previous ठीक है last में क्या find the number of zeros of the function fx in this interval 0 to 5 ठीक है तो मुझे क्या लिकाल में है जो function क्या देवा होगा है fx equals to integration 0 to x t square minus 4 t plus plus 4 t square minus 5t t square minus 5t plus 4 into t square minus 5t plus 6 into dt तो इस function का 0 निकाल है 0 जो मतलब function का value उस point में 0 हो जाए ठीक है 0 जो मतलब root root of the function ठीक है अगर if alpha be the 0 of fx then f of alpha क्या होगा 0 होगा ठीक तो मुझे चेक करना है 0 to 5 के बीज में कौन सी point है जिसमें इस function का value क्या आ रहा है 0 होगा है ठीक तो fx मुझे निकालना है तो मतलब इसको integrate करना है तो integrate करने के लिए मुझे पहले इसको product करना है तो अगर product कर देंगे तो so fx equals to क्या होगा 0 to x अगर product कर देंगे तो हमें मिलेगा t to the power 4 minus 10 t cube plus 35 t square minus 50 t plus 24 into dt इसका अगर integrate करेंगे हाग तो क्या मिलेगा मुझे t to the power 5 by 5 minus 10 by 4 t to the power 4 plus 35 by 3 t cube minus 50 by 2 t square plus 24 t t इसका लिमिट क्या है 0 to x 0 के लिए क्या हो जागा 0 हो जागा x के लिए आपर लिमिट तो मुझे क्या मिलेगा x to the power 5 x to the power 5 by 5 minus 10 by 4 x to the power 4 plus 35 by 3 x cube minus ये क्या होगा 50 by 2 x square plus 24 x ठीक है अब देखो मुझे इंटर्वेल क्या दिया हुआ है 0 to 5 इस इंटर्वेल में तो क्या हो जाएगा a b 0 by 5 0 0 0 0 तो a 0 में वैलू 0 होगा ठीक है अब देख लेते हैं जो जो critical points है ना हमारा उस point में वैलू क्या होगा ठीक है तो वो थोड़ा निकल अलना पड़े दा f1 f1 अगर यहां पर वैलू पूट कर देंगे 1 by 5 माइनस 10 by 4 इंटू 1 प्रास 35 by 3 1 क्यूब वैलू 1 होगा माइनस 50 by 2 क्या होगा 25 इंटू एक्सेस का वैलू 1 प्रास 24 इंटू 1 तो अगर इसका सम निकालेंगे तो क्या मिलेगा मुझे 251 बै 30 जो गेटर दिन 0 है ठीक है तो 1 में तो मुझे 0 नहीं मिल रहा है ठीक है तो F2 में वैलू क्या होगा अगर इसी तरह आम पूट कर देंगे यहाँ पर F2 का वैलू मिलेगा 116 by 15 ज़स्ट पूट करके कर लेगा मिल रहा है एक्सेस 20 का वैलू है 243 by 30 and F4 का वैलू है 112 by 15 and F5 का जो वैलू मिलेगा मुझे वो फिर 95 by 6 ठीक है फ़ड़ा वैलू कूट करके चेक कर लेगा एक्सेस जो वैलू मिल रहा है तो हमें जो फंक्सान है जो फंक्सान है देखो अ फंक्सानल वैलू 0 से 5 की बीज़े है यह 0 है यह 1 है यहां पर नमपर 2 यहां पर 3 यहां पर 4 यहां पर 5 तो 0 में फंक्सान का वैलू क्या है 0 दिया हुआ है 1 में क्या होगा फंक्सान पॉजिटिव देखो 1 में क्या है 250 1 by 30 पॉजिटिव मतलब यहां पर वैलू आएगा तो फंक्सान कैसे जाएगा ऐसे जाएगा फिर 2 में क्या है वैलू 1 1 6 5 15 but 1 and 3 1 and 3 में maximum value मिल रहा है मुझे ठीक है ना तो maximum value मतलब increase होते होते decrease होगा ना तो यहां से decrease होगा फिर 2 में जाकर क्या मिल लगा मुझे point of minimum मतलब decrease होते होते फिर increase हो रहा है ठीक है फिर मुझे 3 में क्या मिल लगा point of maximum तो यहां पर 3 में point of maximum मिल रहा है फिर 4 में देखो 4 में मुझे क्या मिल गया था फिर 4 में point of minimum मिल था ना तो यहां पर decrease होते होते थे फिर increase होगा फिर 5 में देखो value 95 पर यह क्या था 6 था फिर 5 में वह value फिर से बढ़ा हो जाएगा तो 0 से 5 के बीज में यह जो कार्ब है कार्ब कभी भी इस x-axis को touch नहीं करेगा फंक्सनल value 0 तब होगा जो एक कार्ब एक x-axis को touch करेगा ठीक है तो सिर्फ 0 ही मुझे 0 में ही 0 मिल रहा है आदर राज किसी भी point में 0 to 5 के बीज में फंक्सन क्या है ऐसे ही जल चल रहा है ठीक है तो उसका value कभी भी 0 नहीं होगा जो के बड़िया है आदर क्या मिल लिया है तो रीक होगी नहीं होगी अ अ गिवन फंक्शन तुक्राइब बड़िया है तो नहीं है दोगी भी 2 नहीं होगी आदर कोगी एक्ट एक्स इक्स इकल्स टू जिरो में है इन्दी इंटर्व है जिरो टू फाइब ठीर तो हमां हमें सारा जो कोस्षिन था उसका वह को में सारा जो साज़स है क्या का था क्रिटिकल पॉइंट क्या है लोकल मिनिमकल में क्लिए मैंने फ डॉबल डास जो जो x है local minimum के लिए क्या होगा एक एट दिन 0 होगा जो जो point मिला था मुझे क्या क्या मिला था 2 & 4 मिला था और f double as x less than 0 के लिए क्या मिलेगा मुझे local maximum मिलेगा point क्या क्या था 1 & 3 था and find the number of zeros of the function fx तो fx का value कहाँ पर 0 हो रहा है कौन सी point में 0 हो रहा है तो मुझे सिर्फ 0 ही मिला तो यहाँ पर x equals to 0 is the only 0 of fx ठीक है ना? ओके थेंक यू